जय साथियों साथियों स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर S P twenty three blog. बहुत दुख की बात है, बहुत ही हादसा हो गया है सेना का, जो कि जे एंड के यानी जम्मू कश्मीर में आतंकवाद जो अनंतनाग में जो है मुठभेड़ में कर्नल समेत जो है तीन अफसर शहीद हो गए हैं और राजौरी में दो आतंकवादी को क्या गिरा गया। राजौरी में बुधवार को जो मुठभेड़ के दौरान सुरक्षा बलों ने एक आतंकवादी को मारा है। जिले के जो सुदूरवर्ती गांव किसके तीन दिन से है अभियान जो है और उसके दौरान मारे गए जो आतंकवादियों की संख्या बढ़कर अभी तीन हो गई है दोस्तों यहाँ पर। और जम्मू कश्मीर में जो आतंकवादियों के साथ मुठभेड़ में सेना के कर्नल सहित जो सुरक्षा बल के जो है तीन जवान भी शहीद हो गए हैं। अधिकारियों ने बताया कि अनंतनाग जिले के जो कोकरनाग इलाके में ये एनकाउंटर हुआ। उन्होंने बताया कि कर्नल मनप्रीत सिंह, मेजर आशीष, जम्मू कश्मीर पुलिस के उपाध्यक्ष डी एस पी आई हुमायूं भट्ट गोलीबारी में जो गंभीर रूप से घायल हो गए थे, बाद में उनकी मृत्यु हो गई, यानी कि वो बाद में शहीद हो गए दोस्तों। और उन्होंने कहा है कि भट्ट की मौत के बाद जो है अत्यधिक खून बह जाने की वजह से हुई है, यानी उनका खून ज़्यादा बह चुका था इसलिए वो उनकी क्या है वहाँ पर डेथ हो गई। अधिकारियों ने यह भी बताया है कि जो गाड़ोले इलाके में जो आतंकवादियों के जो खिलाफ जो है अभियान जो है मंगलवार शाम को शुरू हुआ था, लेकिन रात में इसे रोक दिया गया था क्योंकि उन्होंने कहा था कि आज सुबह आतंकवादियों की तलाश फिर शुरू की गई और जब सूचना मिली तो उन्हें एक ठिकाने पर देखा गया है। सेना के कर्नल ने अपने दल का जो है नेतृत्व कर नेतृत्व किया था, जिससे आतंकवादियों पर उन्होंने जिससे क्या है जिसने क्या है आतंकियों पर हमला बोल दिया। हालांकि जो है जो आतंकवादियों ने उन पर गोलीबारी की गोलीबारी की जिसमें वो गंभीर रूप से घायल हो गए। राजौरी में मुठभेड़ के दौरान दूसरा आतंकवादी भी मार गिराया गया। दूसरी ओर जम्मू कश्मीर के राजौरी में बुधवार को मुठभेड़ के दौरान सुरक्षा बलों ने एक और आतंकवादी को मार गिराया। जिले के सुदूरवर्ती गांव में तीन दिन से जारी इस अभियान के दौरान जो है आतंकवादियों की संख्या जो है बढ़कर तीन हो गई है मारे जाने के लिए। सुदूरवर्ती नारला गांव के में जो मंगलवार को हुई मुठभेड़ में एक जो संदिग्ध पाकिस्तानी आतंकवादी मार गिराया। गोलाबारी में सेना का एक जवान और सेना की जो है श्वान इकाई की जो छः वर्षीय मादा जो है लेब्रा लेब्राडोर कैंट की भी शहीद हो गई, लेकिन तीन जो सुरक्षा कर्म कर्मी हैं वो भी घायल हो गए हैं। अतिरिक्त पुलिस महानिरीक्षक डी जी पी जो हैं जम्मू क्षेत्र के मुकेश सिंह ने कहा है कि बुधवार को मुठभेड़ मुठभेड़ में एक और आतंकवादी को मार गिराया गया था। और आतंकवाद अधिकारियों ने यह भी कहा है कि खराब मौसम के बावजूद सुरक्षा बलों ने राजौरी शहर से पचहत्तर किलोमीटर दूर इलाके के जो है चारों ओर पूरी मजबूत घेराबंदी की है। सुबह आसपास के इलाकों में तलाशी जो है बढ़ा दी गई है। और उन्होंने बताया कि रात में रुक रुक कर गोलीबारी होती रही, जिससे स्थानीय जो है निवासी भी के अंदर भी क्या है भय बना रहा। स्थानीय निवासी क्षेत्र में स्थानीय सुरक्षा चौकी चौकी की मांग कर रहे हैं।
बैग, कुछ कपड़े और संदिग्ध सामान का बरामद हुआ है। अधिकारियों ने भी बताया कि सुरक्षा बलों ने सोमवार को जो है पतराड़ा इलाके के वन क्षेत्र से घेराबंदी और तलाशी अभियान चलाया, जिसमें दो लोगों की संदिग्ध गतिविधियों को देखने के बाद कुछ गोलियां चलाई। दोनों संदिग्ध जो है अंधेरे और घने जंगल की आड़ में भाग निकले। वे अपने पीछे एक बैग, कुछ कपड़े और अन्य सामान छोड़ गए, जिन्हें जिन्हें खोजी दलों ने बरामद कर लिया। किश्तवाड़ जिले के जो किस किश्तवाड़ जिले के जो है शहीद राइफलमैन जो है रवि कुमार के लिए बुधवार तड़के जो है राजौरी में सेना चौकी में जो है श्रद्धांजलि समारोह आयोजित आयोजित किया गया। उपायुक्त राजौरी विकास कुंडल और सेना के सीनियर अधिकारियों के साथ साथ अन्य रैंक के लोगों ने जो है कुमार के जो है ताबूत पर जो है पुष्प चक्र अर्पित किए और पूरे सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार के लिए उनके पार्थिव शरीर को विमान से उनके गृहनगर ले जाया जा रहा है। तो ये थी आज की तक की जानकारी दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही एकदम दुखद घटना हुई है जो आज ये हुआ है। तो मैं यही भगवान से हम यही प्रार्थना कर सकते हैं कि इस दुख की घड़ी में क्या है उनके परिवारजनों को क्या है वो खड़ा होने की शक्ति दे और जो है इस उनकी आत्मा को क्या है शांति दे। और हम यही कर सकते हैं कि जितने भी आने वाला टाइम है उसके अंदर इतनी ज़्यादा कड़ी बंदिशों के बावजूद भी ऐसा चीज़ें घट जाती हैं, ऐसा जो है एक चक्रव्यूह रच जाता है कि कुछ कहीं ना कहीं हमारे जो है सेना के जवानों के ऊपर जो है कुछ ना कुछ क्या है ऐसी विपत्तियां आती रहती हैं और वो लोग अपना बलिदान देने से पीछे नहीं हटते हैं। तो ऐसे वीर जवानों को क्या है हमारा सलाम है। तो मिलते हैं नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।